नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम सूजी से उपमा बनाएंगे। बिल्कुल खिला खिला सा और टेस्टी सा उपमा हम बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। कढ़ाई ले लिया है हमने, इसमें एक कप सूजी डालेंगे यानी कि रवा। अब इसे एक साइड में कर देते हैं और दूसरे बर्तन में हम तीन कप पानी लेंगे। आप कटोरी या कप जो भी माप में लेते हो तो एक ही बर्तन ले, अलग-अलग से माप सही नहीं आएगा। तो हमने एक कप सूजी के लिए तीन कप पानी ले लिया है और इसे भी दूसरे साइड में रख के गर्म होने के लिए रख देते हैं। और इधर भी सूजी को हमें पकाना है। छः से सात मिनट तक हम इसे पकाएंगे। हमने मोटा सूजी लिया है, आप चाहे तो बारीक भी ले सकते हैं, लेकिन मोटा वाले से और अच्छा खिला खिला सा अलग अलग सा दाना नज़र आएगा। तो इसे हमने ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब ये पक चुका है, बस इसे अब गैस बंद करके हम उतार देंगे। इसका रंग नहीं चेंज करना है, जिस तरह हम हलवे के लिए ज़्यादा थोड़ा सा डार्क करते हैं उस तरह हमें नहीं करना है, इसका रंग सफ़ेद ही रखना है हमें। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल गर्म कर लिया है, उसमें डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा। क्रैकल होने पर हम डाल देते हैं दो पिंच हींग, एक चम्मच अदरक लहसुन कूट के डाला है हमने, और एक बड़ा साइज़ का प्याज बारीक काट के डाला है। छः से सात हरी मिर्च बारीक करके डाल दिया है। कुछ कड़ी पत्ते डालेंगे, मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद प्याज को हमने हल्का सा गुलाबी कर लिया है। उसके बाद डाल दिया है आधा कप बारीक कटा हुआ गाजर, एक बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर और आधा कप हरी मटर और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। इसे हमें थोड़ा देर पकाना है, पाँच मिनट तक हम इसे ढक के पकाएंगे ताकि सब्जियां अच्छी तरह गल जाए। हमने नमक थोड़ा ही डाला है। जब सब्जियां गल जाए तब हम इसमें डालेंगे भुनी हुई मूंगफली। आप चाहे तो पहले ही तेल में मूंगफली फ्राई करके निकाल लें, उसके बाद डालें, या फिर अलग से उसे भून कर भी डाल सकते हैं। देखिए अब सब्जियां अच्छी तरह पक चुकी है। तब हम इसमें डाल देंगे जो भून के रखे थे सूजी, उसे डाल देंगे और एक चम्मच शक्कर भी डालेंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। हमने नमक पहले डाला है, अगर आपको नमक का अंदाज़ा नहीं समझ में आएगा तो आप बाद में भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच घी। अच्छी तरह मिक्स कर लिया है।
तो अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे और इसे धीरे धीरे मिक्स करते जाएँगे। आप चाहे तो सब्ज़ियाँ पकने के बाद उसमें तीन कप पानी डाल दें और उसे उबाल आने दें। जब वो अच्छी तरह उसमें उबाल आ जाए तब उसके बाद धीरे धीरे सूजी डालें या फिर आप इस तरह बाद में सूजी में पानी डालें। इस तरह लम्स पड़ने का डर नहीं रहता है। और थोड़ा सा फिर से हम नमक डाल देंगे। अगर आप दो बार नमक डाल रहे हैं तो ध्यान से डालें। हमने पहले भी सब्जी को पकने के लिए थोड़ा सा नमक डाला है और बाद में भी सूजी में डाला है। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करेंगे, ढक के उसे तीन से चार मिनट तक और पकाएँगे। तो देखिए अब हमारे उपमा बनके तैयार है। इसमें हम एक नींबू का रस निचोड़ के डाल देते हैं और धनिया पत्ती डाल देंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब है हमारा उपमा खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। बिल्कुल सॉफ्ट और टेस्टी सा उपमा बनके तैयार हुआ है। आप भी इसी तरह उपमा बनाएं तो आपका उपमा भी बहुत ही बढ़िया टेस्टी सा बनके तैयार होगा। एक एक दाना फ्री रहेगा। इतना अच्छा हमने उपमा बना के तैयार किया है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।